आंसर राइटिंग मेरे साथ लिखते जाओ इसको एक एक करके समराइज करते हुए मैं आज आपको एक क्वेश्चन भी कराता हूं। तो जब हम आंसर राइटिंग की बात करते हैं, राइट, तो बेसिकली एक एक करके हम स्टेप को समझते जाते हैं। जब हम आंसर राइटिंग की बात करते हैं, so why we need to practice, सबसे पहला हमारा ये हमें कुछ चीजें एस्टैब्लिश करनी होती हैं, ठीक है। आंसर राइटिंग के प्रोसेस क्या होते हैं, क्यों मैं इसको टाइम टेकिंग प्रोसेस कहता हूं, क्यों मैं इसमें समय क्यों लगता है, और आपको पहले दिन से इसके विषय में सोचना चाहिए। और लबासना में मैं जिन सक्सेसफुल कैंडिडेट से मिला उन्होंने भी एक्चुअली में यही कहा और उन्होंने ये मैसेज भी दिया कि आप अपने बच्चों से कहें कि हम जो है ये इसको आ, काम करना शुरू करें। Why we need to practice, right, हम इसकी जो है वो हम क्यों प्रैक्टिस क्यों करते हैं। सबसे बड़ी बात है कि जब आप आंसर राइटिंग करते हैं तो आपकी मोटर एक्टिविटी यानी आपका दिमाग और आपका हाथ ये दोनों सिंक्रोनाइज होता है, राइट। मैंने आपको पहले बताया था कि सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर, सॉफ्टवेयर आपका माइंड है, विचार आपके घूम रहे हैं, आपको पता है कि आपको गांधी पे क्या लिखना है, पर्यावरण पे क्या लिखना है, अर्बनाइजेशन पे क्या लिखना है। मुंबई में जो बाढ़ आई, तीस लोग जो है वो मर गए, आज आपने देखा होगा उसमें, तो वो disaster, urban disaster, urban flood क्या होता है, आपको सब कुछ पता है। लेकिन आपको उसको तरीके से कैसे लिखना है, उसको कितनी तेजी से लिखना है, ये एक प्रैक्टिस मांगता है, एक जो है वो अभ्यास मांगता है। तो सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर यानी हाथ और दिमाग दोनों को हमें जोड़ना होता है, तभी जो है हमारा काम होता है। So it needs lot of time and lot of practice. ये समय और अभ्यास दोनों मांगता है, ये बात ध्यान से समझिएगा। अब आ जाते हैं सेकेंड पॉइंट पे। दूसरा, उत्तर लेखन में हमें किन किन समस्याओं का सामना करना पड़ता है। सेकेंड, यानी कि हमारे पास चैलेंजेस क्या आते हैं, क्या हम क्वेश्चन की भाषा को समझ पा रहे हैं, क्या क्वेश्चन आपकी यूनिवर्सिटी में जैसे आता था, सिंपल सा क्वेश्चन आता था कि डिफाइन रीजनलाइजेशन, यानी कि आप जो रीजनलिज्म को डिफाइन करो, क्षेत्रीयता को डिफाइन करो। लेकिन यूपीएससी इस तरह के क्वेश्चन नहीं पूछता। यूपीएससी बड़े घुमावदार क्वेश्चन पूछता है, अलग अलग सेगमेंट्स को मिलाकर पूछता है। क्या मुझे प्रॉब्लम की समझ है, क्या मैं उसको समझ पा रहा हूं, राइट। अब जैसे आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि अभी जैसे आपने आज सुबह पेपर पढ़ा होगा कि वहां आपने देखा होगा मुंबई में बारिश हुई और वहां पर जो है काफी लोग उसमें जो उनकी डेथ हो गई। मुंबई को हम लोग जो है वो economic capital of India, Bharat की आर्थिक राजधानी कहते हैं। अब सवाल यह है कि क्या आखिर ऐसे कारण है जिसकी वजह से अर्बन फ्लड यानी शहरी बाढ़ इतनी बड़ी समस्या, क्या हमारे विकास के मॉडल में कोई कमी है? अगर तुमसे इस पे आलोचना करने को या आपसे इस पे आपका मत पूछा जाए तो आप क्या करोगे, कैसे बताओगे? एक तरफ तो सबसे ज्यादा पर कैपिटा इनकम मुंबई के पास है, सबसे ज्यादा जो है वो डेवलपमेंट उसके पास है, तो उसके बावजूद भी वो अपने लोगों को भूस्खलन, फ्लड और या इस तरह के मकानों के सिस्टम क्यों नहीं बना पा रहा है कि अपने लोगों को बचा सके? या जैसे अभी आपने देखा जर्मनी में बहुत बुरी तरह से बाढ़ आया और वहां पर बहुत बड़ा नुकसान हुआ। सवाल है कि जानकारी हमारे पास है, जानकारी हमारे पास है, जर्मनी एक बहुत यूरोप का सबसे ताकतवर जो है वो देश है, लेकिन आपने देखा किस तरह से इतना सिंक होल बन गया, कितनी तबाही हुई, कितने लोगों की जान चली गई। कनाडा और अमेरिका जो है जलवायु परिवर्तन से इतना ज्यादा परेशान है। अब सवाल यह कि जानकारी मेरे पास है, पहली बात तो अगर आप करंट अफेयर्स का अपडेट नहीं है तो आपको कभी जानकारी ही नहीं होगी। दूसरा, अब जानकारी मेरे पास है लेकिन मुझे इस पर समस्या के अनुरूप आलोचना, समालोचना, अपना तर्क रखना, इसकी व्याख्या करना, एक्सप्लेन करना, इनको मैं कैसे रखूंगा, ये एक बहुत ही बड़ा कॉज बन जाता है। ठीक है, दूसरा प्रॉब्लम ये आती है, आपको भी पता होगा यही प्रॉब्लम है। तीसरा, जब हम आंसर राइटिंग डिलीवर करते हैं, हमसे गलतियां क्या हो जाती है। पेंसिल से लिखना नहीं होता एग्जाम में, लिखना होता है पेन से। पेन से लिखा अचानक से अरे यार, अब लिमिटेड आपको डेढ़ सौ वर्ड में लिखना है, पूरी कहानी कितने में लिखनी है, पूरी कहानी आपको डेढ़ सौ वर्ड में लिखनी है। अब डेढ़ सौ वर्ड में तुम्हें लिखनी वन फिफ्टी वर्ड्स है मेरे पास, और सोचो कि शुरुआत की चार लाइनें तुमने गलत लिख दी। चार लाइनें लिखने के बाद अरे यार इसकी शुरुआत ऐसे नहीं होनी चाहिए थी, अर्बन फ्लड ये मुंबई की बाढ़ का मुझे ऐसे नहीं कुछ दूसरे तरीके से लिखना चाहिए था। ठीक है, मुझे जो है वो ये मुझे समझाना चाहिए था कि नेचुरल फ्लड और मैन मेड फ्लड में यानी मानव जनित बाढ़ में क्या अंतर होता है। आप भी समझ रहे हो कि मैं क्या कह रहा हूं। अब अचानक से तुम्हें याद आया कि तीन चार लाइन के बाद मुझसे गलती हो गई। तो सवाल है कि अब क्या तुम उस जो हमारा सेगमेंट एक सौ पचास वर्ड में क्या तुम उसको काट पाओगे? नहीं काट सकते, पेन से लिख चुके हो तुम उसको। तो यहां प्रैक्टिस नहीं होगी तो तुम्हारा क्या होगा, तुम्हारे पास जो आउटपुट है वो सारा का सारा खराब हो जाएगा। ठीक है, जब प्रैक्टिस अगर नहीं करोगे। अगला कि हम इस पूरी प्रक्रिया के दौरान किस सुधार प्रक्रिया को स्थापित कर सकते हैं। ये चार चीजें बड़ी इंपॉर्टेंट होती है। पहला कि प्रैक्टिस हम कैसे करें कि हमारी मोटर एक्टिविटी तैयार हो जाए, यानी लिखना हमारे लिए सबसे जरूरी है। दूसरा, हम प्रॉब्लम्स को कितनी अच्छी तरह से आइडेंटिफाई कर सकते हैं। न्यूज़पेपर पढ़ा मैंने आज, अपने टीचर की क्लास पढ़ी, सब कुछ पढ़ा, और उसके बावजूद भी जो है मैं आउटपुट नहीं निकाल पा रहा हूं। मैंने नहीं समझ में आ रहा है कि क्वेश्चन को मैं समझ ही नहीं पा रहा हूं कि क्या कह रहा है। What is the meaning of urban flood, कि ये शहरी बाढ़ का क्या तात्पर्य है, क्या ये प्राकृतिक है? भाई बाढ़ तो प्राकृतिक होती है, हमें भूगोल की किताबों में पढ़ाया जाता है, लेकिन जब आप सुनीता नारायणन जैसे जो है वो आप इस चीजों को पढ़ेंगे, जब नई रिपोर्ट्स पढ़ेंगे, करंट पढ़ेंगे, तो आपको पता चलेगा कि most of the urban cities in India now facing the man made flood, यानी कि मानव जनित जो है वो बाढ़ को वो प्रस्तुत कर रहे हैं। अब सवाल है कि क्या मुझे समस्याओं की सही समझ है? I am able to understand the problem clearly? क्योंकि जब तक प्रॉब्लम और क्वेश्चन क्या होता है यूपीएससी में सब ट्विस्टेड होते हैं। अभी मैं आपको एग्जांपल के साथ बताऊंगा। फिर मुझसे गलतियां कहां हो रही हैं, स्टार्टिंग खत्म, कहते हैं ना कि अगर प्रारंभ खराब तो सब खराब, वही वाला मामला हो जाएगा। तो यहां पर भी मुझसे गलतियां क्या हो रही है और मैं इसको इंप्रूवमेंट के लिए कहां जाऊंगा, किससे बात करूंगा इंप्रूवमेंट के लिए। खुद से लिख ले, किसी दिन खुद से लिख के देखो, ऐसे देखते हो, ऐसे देखते हो, वाह कितना अच्छा लिखा, ऐसे तो करते हो, वाह कितना बढ़िया, दो बार पढ़ते हो, लेकिन एक्चुअली में वही चीज लिखी जानी थी। ये आपको कौन बताएगा, कौन आपकी कॉपियों को जो है वो बताएगा स्टेप्स क्या होते हैं, इसके वैज्ञानिक सिस्टम क्या होते हैं, अप डाउन अप्रोच क्या होता है, टॉप डाउन अप्रोच क्या होता है, आपको इसके बारे में नहीं पता कि हम अलग-अलग प्रश्नों के हिसाब से अलग-अलग स्ट्रक्चर फॉलो करते हैं। This is the complete art. तो आखिर मैं अगर सुधार नहीं करूंगा तो फिर क्या होगा, मैं कभी भी आगे नहीं जा पाऊंगा। सिंपल सा फंडा यहां पर हमें देखने को मिलता है। क्लियर है?
तो चलिए, तो ये हमारे बेसिक स्टेप्स होते हैं। अब जो मेरे बिगिनर स्टूडेंट हैं, मेरे जो अभी दोस्त जुड़े हुए हैं, पहला याद रखिएगा, please as soon as possible current affairs को अपनी डेली लाइफ का हिस्सा बनाइए, जिसको आप लोग करंट अफेयर्स कहते हैं, ठीक है। तो उसको अपनी डेली लाइफ का हिस्सा बनाइए और उसमें इवेंट से हटिए, उसमें न्यूज़पेपर पढ़ना, उसको जो है वो अच्छे तरीके से उसको समझना, इश्यूज की तरफ जाना, मुद्दों की समझ बनाना, कॉन्फ्लिक्ट को समझना, इसको अपने जीवन का हिस्सा बनाइए। नहीं कर पा रहे हैं तो गोपाल सर ने मात्र पांच सौ रुपए में करंट अफेयर्स की क्लास OJAANK IAS academy पे शुरू की है। ये चाय की कीमत से भी कम है और अगर आप उनके साथ जुड़ते हैं तो आपको कुछ समय तक अभ्यास हो जाएगा कि कैसे हमें चीजों को करनी है, ठीक है। और ये देश के सबसे सस्ते कोर्स में से एक है, सबके लिए अफोर्डेबल है, लेकिन ये आपका जो समय बचाएगा उसकी आप गणना भी नहीं कर सकते, उसकी कैलकुलेशन नहीं कर सकते। खैर, दूसरा, अभी से आप राइटिंग पर फोकस करना शुरू कर दीजिए। जैसे आपको पता है कि मेरे कॉन्सेप्टर बैच में हम लोग डायरी राइटिंग पे बहुत फोकस करते हैं, ये पूरी स्किल्ड बेस होता है। तो सबसे पहले आपको आंसर राइटिंग में आप कहेंगे सर मैं क्या लिखूं आंसर में, मैंने तो अभी बिगिनर हूं, मुझे जो है नहीं आता। तो मैं कहता हूं कि आप सबसे पहले एक काम करिए, आंसर राइटिंग से आंसर को काट दीजिए, ठीक है। आंसर उत्तर लेखन से आप आंसर को हटा दीजिए, आप राइटिंग पर आ जाइए, आप डायरी लिखना शुरू करिए, ठीक है। डायरी, ठीक, सिंपल, आप डायरी लिखना शुरू करिए। दूसरा, जब आप डायरी लिखना शुरू करते हैं, आप राइटिंग शुरू करिए, दो पेज उठाइए, अपने बारे में लिखिए, आज मैं क्या सोच रहा हूं, मेरा दिन कैसा होना चाहिए, मेरा दिन कैसा था आज, क्या मैं अपने लक्ष्य पूरे कर पाया, मैं अपनी जिंदगी के सफर को कैसे देखता हूं, मैं अगर हाई स्कूल से लेकर अभी तक के अपने सफर को देखता हूं तो मुझे कब कहां अप डाउन देखने को मिला, कौन से ऐसे टारगेट से मैं पूरा नहीं कर पाया, राइट, क्यों नहीं पूरा कर पाया, क्या मेरे अंदर कमियां थी, क्या मैं डिसिप्लिन नहीं था, मैं लक्ष्य को लेकर बहुत मोटिवेटेड नहीं था, क्या वो चीजें थी, उनको लिखो। और ये गलती मेरी दोबारा नहीं होनी चाहिए, इसके बारे में भी आप वहां पर लिखो। तो यहां पर क्या होगा, आप डायरी राइटिंग करते हैं, डन। तो इसके बाद क्या होगा, जब आप राइटिंग करना शुरू कर देते हैं तो आप छोटे-छोटे क्वेश्चन भी बना सकते हैं। जैसे आज मेरे साथ आप गए तो अभी ईएमआई बैच शुरू हुआ है, तो ईएमआई बैच में जैसे भू आकृति विज्ञान, तो मेरे स्टूडेंट जानते हैं कि आज मैंने जो जियोमॉर्फोलॉजी है, जो factors controlling landform development, चार शब्द थे और चारों के अंदर मैंने पूरे चैप्टर को उसमें जो क्या हुआ लपेट दिया। उस चारों के मैंने एक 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 शब्द को मैंने उसमें खोल खोल के बताना शुरू किया कि ये लैंडफॉर्म शब्द क्या है, कंट्रोलिंग वर्ड मतलब क्या है, ठीक है, फैक्टर्स किसे कहते हैं। अब स्टूडेंट को एक हेडिंग थी जिसको पढ़ के वो छोड़ के चला जाता है, उसको एक एक शब्द का मतलब समझ में आया कि एक्चुअली में पूरा सब्जेक्ट कैसे बिहेव करेगा। अब सिंपली आप क्या करो, उसके छोटे छोटे क्वेश्चन बना लो। जैसे मैंने आज समझाया भूदृश्य या लैंडफॉर्म क्या होता है, तो आप क्वेश्चन लिख लो, लैंडफॉर्म क्या होता है, क्या, क्यों, कैसे। अब आपको क्या करना है, सिंपली आपको बताना है। इससे आपको घर में एक तो पहली बात इसका सबसे बड़ा फायदा होगा, एक तो रिवीजन हो जाएगा, ठीक है, एक तो रिवीजन हो जाएगा, टीचर ने जो पढ़ाया, आज मैंने एक सिंपल लिखा, लिख लो लैंडफॉर्म किसे कहते हैं, सर ने ऐसे लिख लो, सर ने कंट्रोलिंग के बारे में क्या बताया, सिंपल सा, ठीक है। मैंने मान लो NCERT आंदोलन बैच में वेजिटेशन, वनस्पतियां पढ़ाई, वनस्पतियों को निर्धारित करने वाले कारक कौन कौन से, सिंपल आपने लिख के खत्म कर दिया।
ठीक है, तो यहां पर हमारा काम हो गया। तो ये क्या हुआ, हमारा एक तो रिवीजन हो जाएगा और हमारा राइटिंग प्रैक्टिस भी उसके साथ होनी शुरू हो जाएगी। ये बेसिक फंडामेंटल होता है जो आपको लगातार फॉलो करना है। अब समझते हैं कि आंसर राइटिंग में क्या-क्या स्टेप्स हमारे सामने होते हैं और हमसे गलती कहां होती है। अब आप देखिएगा, मैं अभी बता दे रहा हूं, सुनना ना सुनना आपका काम है, नहीं सुनोगे तो परिणाम भी उसी हिसाब से तुम्हारे सामने आएंगे। मैं आपको बताता हूं, पहली बात, बहुत बड़ी संख्या ऐसी होती है स्टूडेंट की जो राइटिंग नहीं करना चाहती है, ठीक है, वो सोचती है कि पढ़ लें, सिलेबस पूरा कर लें, याद कर लें, उसके बाद हम फिर बाद में लिखेंगे। उसके बाद जो बचे कुचे लोग होते हैं वो लिखना शुरू करते हैं। अब लिखने के चार स्टेप होते हैं। अब आपको बताता हूं कि क्या कारण है कि आप लोग कोचिंग में पढ़ भी रहे हैं, आप लोग बुक्स भी पढ़ रहे हैं, आपके मेंटर्स भी हैं, उसके बाद भी आपको रिजल्ट आपके फेवर में नहीं मिलता। वो इन चारों से आपको बहुत आराम से समझ में आ जाएगा। पहला स्टेप जहां पर हम ज्यादातर फंस जाते हैं और जिसको हम सोचते हैं कि बस यही हमारे लिए यूपीएससी, उसको बोलते हैं लिखना। First step is to write. अब वो लिखना मतलब जो मेरे पास इंफॉर्मेशन है उसको पीस ऑफ पेपर लिया, उस पर लिख दिया। बड़े ध्यान से इसको समझना कि क्या कारण हम लटक जाते हैं, वो आपको यहां समझ में आ जाएगा। एक होता है फर्स्ट स्टेप टू राइट। जो टू राइट होता है, 80% पॉपुलेशन जो यूपीएससी की प्रिपरेशन कर रही है, जो स्टूडेंट है, वो टू राइट को ही अपना ध्येय मान लेते हैं। यार अपन ने तो लिख दिया, बहुत है भाई, अपने बहुत अच्छा लिख दिया इस पे, तो ये टू राइट को वो अपना अंतिम सत्य मानते हैं। लेकिन एक्चुअली इसके बाद तीन स्टेप और होते हैं। दूसरा होता है सही लिखना, यानी करेक्ट इंफॉर्मेशन। अभी जब आप मेरे साथ आंसर राइटिंग में आएंगे तो मैं अभी तक का सबसे इंटरनेशनली एक्लेम्ड मेथड, उसको मैंने बहुत ही ज्यादा इस बार मेहनत की, पूरे साल भर मैंने उस पर मेहनत की इस बैच के लिए, और इतना ज्यादा मैंने आउटपुट उसमें निकाला है कि एक एक शब्द, एक एक वर्ब, प्रोवर्ब, हर चीज पे इतना काम किया, मतलब वो आपके लिए गोल्डन रहेगा। उसके बाद आपको कभी आंसर राइटिंग में चैलेंज नहीं आएगा। तो दूसरा होता है करेक्ट, यानी सही तरीके से लिखना, विच इज वेरी इंपॉर्टेंट. अब दूसरे स्टेप में मतलब लिखना, एक होता है मैंने मेरे दिमाग में विचार आया, मैंने उसको लिख दिया। दूसरा होता है सही तरीके से लिखना, यानी कि एक्चुअली में इसका स्ट्रक्चर किस तरह से होगा, यह होता है। तीसरा होता है तेजी से लिखना, यानी जो मैंने सही लिखा उसको मैं तेजी से लिखूं, क्योंकि आपका सबसे बड़ा दुश्मन यूपीएससी में आपका समय होगा। सात मिनट हार्डली टाइम मिलता है, उसी में आपको क्वेश्चन पढ़ना है, डिकोड करना है, आंसर का फ्रेम बनाना है और उसको लिख के निकल जाना है। और चौथा स्टेप जहां पर ये हमारे टॉपर जो टीना डाबी या जैन, ये जितने भी लोग जो है वो हमारे सक्सेसफुल होते हैं, वो बेसिकली फोर्थ स्टेप फॉलो करते हैं, जो केवल सीक्रेट केवल दो परसेंट लोगों को पता होता है। उसको बोलते हैं तेजी से और सही लिखना। अस्सी परसेंट स्टूडेंट क्या करता है, फेलियर का रीजन आप जान लोगे तो सक्सेस आपकी अपने आप है कि मैं फेल क्यों हो सकता हूं। अगर ये राज आपको पता चल जाए तो जो बचा वो सक्सेस कहलाती है, और सक्सेस क्या होती है, यही सक्सेस है। तो मैं अपने फेलियर के रीजन हटा दूं, मास से मैं निकल जाऊं, मैं चुनिंदा लोगों में शामिल हो जाऊंगा, लबासना मेरा स्वागत करेगा। तो हम लोग सोचते हैं कि सर आंसर राइटिंग करना है, लिखना है, यहीं पर सबसे बड़ी गलती है। दूसरा स्टेप सही लिखना, तीसरा स्टेप तेजी से लिखना यानी फास्ट वे में लिखना, और चौथा जो स्टेप होता है तेजी से और सही लिखना यानी करेक्ट एंड फास्ट बोथ, यानी स्ट्रक्चरल बहुत तेजी से लिखना, वो डिलीवरी करना। यानी आपके लिए क्या होगा, तेजी से लिखने के लिए आपको एक नया एक कला सीखनी पड़ेगी, एक आर्ट सीखनी पड़ेगी। इसको केवल दो परसेंट लोग फॉलो करते हैं, केवल दो परसेंट लोग फॉलो करते हैं और वही यूपीएससी में सक्सेस होते हैं। क्लियरली है? तो अगर आपको अपनी सक्सेस की नींव रखनी है तो याद रखिएगा आपको जो है ये मेथड फॉलो करना पड़ेगा। अब सवाल है, आप कहेंगे सर इसमें कौन सी बड़ी बात है, ये तेजी से लिखना और सही लिखना। वह तेजी से मतलब ऐसे घिसते चले जाएंगे, लेकिन नहीं, तेजी से लिखने में ही मोटर एक्टिविटी इन्वॉल्व होती है। सवाल है लिखोगे तुम वही, ठीक है, सही वर्ड इसके साथ इसको फंसा ले गया, कुछ भी दिमाग में हैपहजार्डली आ जाए लिख दे सर, जल्दी जल्दी लिख जा रहे हैं, एकदम झकाझक एग्जाम में लास्ट में जब कॉपी है मुंह मुंह करके ऐसे जो करते हैं ना, लास्ट में कभी देखा करो, जब जैसे मैं एग्जामिनेशन उसमें था तो जब मैं देखता था तो उसमें स्टूडेंट जब लास्ट में जब पांच दस मिनट टाइम बचे होते तो चार क्वेश्चन करने होते तो कैसे मुंह बना बना के जीभ ऊपर जा रही है, जीभ नीचे जा रही है, मुंह खुला हुआ है और वो आंसर लिखता है, जो भी दिमाग में आ रहा है लिखे चला जा रहा है। नहीं, सही लिखना, सही मतलब कि विचारों का क्रम किसी भी हालत में डिस्टर्ब नहीं होना चाहिए और तेजी से। अब तेजी से कैसे लिखोगे? तुम्हें लगता है हाथ से तेजी से लिखा जा रहा है, थॉट्स जब जनरेट होंगे तभी तो तेजी से इसको एग्जीक्यूट कर पाओगे। यानी जो है वो फॉर्मेशन ऑफ थॉट्स, यानी विचारों का उत्पत्ति और विचारों का क्रम, ये दो सबसे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट होते हैं जो आपको यहां पर फॉलो करने पड़ेंगे। तो ये बात याद रखिएगा, जो सक्सेस और फेलियर के बीच में अंतर ये चार स्टेप तय करते हैं। एक, हम लिखने को मान लेते हैं कि हमें भैया आंसर राइटिंग आ गया। दूसरा, हमें सही तरीके से लिखना आना चाहिए, लेकिन यहां पे भी काम नहीं होगा। तीसरा, तेजी से लिखना भी हमें आना चाहिए, तेजी से। अब तेजी से लिखने के लिए मेरा थॉट प्रोसेस भी तो उतना ही होना चाहिए, यानी मेरा हाथ एग्जीक्यूट कर रहा हो और मेरा दिमाग थॉट्स को अरेंज कर रहा हो, जनरेट कर रहा हो, अरेंज कर रहा हो, जनरेट कर रहा हो, अरेंज कर रहा हो। अगर ये एक साथ होगा तभी मैं लिख पाऊंगा। और यूपीएससी का जो स्टूडेंट होता है, आप किसी भी अपने, अगर आपके आसपास कोई टॉपर होगा जो सेमिनार में नहीं, आप जिससे पर्सनली बात कर सकें, बोले सर आपने जो है वो आंसर राइटिंग से ही आपका सक्सेस हुआ, आपके मेंस के मार्क्स बहुत अच्छे थे, ठीक है, तो सर आप आंसर कैसे लिखते थे? और उनकी कॉपियां भी इंटरनेट पे आज अवेलेबल, आपको कई बार जो उनकी सैंपल कॉपीज मिल जाएंगी, वो आप देखेंगे कि तेजी से और सही लिखना, correct and fast, correct and fast जो है वो सबसे महत्वपूर्ण सेगमेंट है और इसके पीछे ही आर्ट ऑफ आंसर राइटिंग का पूरा मर्म, पूरा दर्द जो है वो छुपा हुआ है। यानी मुझे तेजी से लिखना है और सही लिखना है। तेजी से लिखने के लिए तेजी से विचार जनरेट करने होंगे, विचार जो जनरेट होंगे उनको सही तरीके से मुझे अरेंज करना होगा, सही तरीके से अरेंज करने के साथ साथ सही तरीके से एग्जीक्यूट करना होगा। आप समझे क्या प्रॉब्लम आती है, क्या दिक्कत होती है अट्ठानवे परसेंट बच्चों में और दो परसेंट स्टूडेंट में। तो आप तय कर लीजिए आप दोनों में से किस कैटेगरी में आना चाहेंगे। ज्यादातर तो यहां पहुंचते ही नहीं है, वो अपने सिलेबस में उलझे रहते हैं और वहीं से तय कर लेते हैं मेरे को यूपीएससी में नहीं जाना।
कुछ यहां पहुंचते हैं तो यहीं पर रुक जाते हैं, बीस परसेंट आगे बढ़ते हैं, एक दो स्टेप पढ़ने के बाद उनको नहीं गाइडेंस मिलता है, वो नहीं आगे जा पाते हैं और रुक जाते हैं। केवल दो परसेंट ऐसे लकी लोग होते हैं जिनको ये जो है गुण विद्या पता होती है कि एक्चुअली में मुझे ये चीज कैसे जनरेट करनी है, कैसे इसकी प्रैक्टिस करनी है, उसको प्रैक्टिस में कैसे लेकर आना है, और यूपीएससी ऑटोमेटिकली उनके साथ होता है। मैंने आपको पहले बताया था कि आंसर राइटिंग हृदय की तरह होता है, ठीक है, चाहे एस्से हो, चाहे आपका ऑप्शनल हो, चाहे आपका जीएस हो, इन सभी को जो ब्लड सप्लाई करेगा। मान लो तुम्हें सब कुछ तुमने पढ़ लिया, तुम्हें लिखना ही नहीं आता है, तुम्हें तेजी से और सही लिखना नहीं आता है, तो कभी भी तुम्हारा आउटपुट तुम्हारे फेवर में नहीं आएगा दोस्तों, याद रखिएगा। तो ये हार्ट पर आपको सबसे ज्यादा ध्यान रखना है, ये गया तो सब गया। तो आंसर राइटिंग को अपनी जो है वो मुख्य विद्या में लेकर आना है। दो चीजें, एक करंट अफेयर्स और दूसरा आंसर राइटिंग। इसको आपको सबसे ज्यादा डे वन से ही इसको बहुत सीरियस कंसिडरेशन में लेकर आना है, बहुत ही महत्वपूर्ण तरीके से इसको अपने साथ जोड़ना है, याद रखिएगा।